ओम शांती उन्तिज़ छे दो हजार चौबेस की साकार मुरली मीठे बच्चे शरीर सहित जो कुछ भी देखने में आता है यह सब विनाश होना है तुम आत्माओं को अब घर लोटना है इसलिए पुरानी दुनिया को भूल जाओ प्रश्न तुम बच्चे किन शब्दों में सभी को बाप का मैसेज सुना सकते हो उत्तर सभी को सुनाओ कि बेहद का बाप बेहद का वर्षा देने आया है अब हद के वर्ष का समय पूरा हुआ अर्थात भक्ती पूरी हुई अब रावण राज समाप्त होता है बाप आया है तुम्हें रावण पांच विकारों की जेल से छोड़ाने यह पुरुषोत्तम संगम युग है इसमें तुम्हें पुरुषार्त कर दैवी गुणों वाला बनना है सिर्फ पुरुषोत्तम संगम युग को भी समझ लें तो इस्तती स्रेष्ट बन सकती है ओम शान्ती अब रुहानी वच्चे क्या कर रहे हैं आव्याविचारी याद में बैठे हैं एक होती है आव्याविचारी याद दूसरी होती है व्याविचारी याद आव्याविचारी भक्ती जब पहले शुरू होती है तो सब शिव की पूजा करते हैं उचते उच भगवान वही है वह बाप भी है फिर सिक्षक भी है पढ़ाते हैं क्या पढ़ाते हैं मनुष्य से देवता बनाते हैं देवता से मनुष्य बनने में तुम बच्चों को 84 जन में लगे हैं और मनुष्य से देवता बनने में एक सेकेंड लगता है यह तो बच्चे जानते हैं हम बाप की याद में बैठे हैं वह हमारा टीचर भी है सत्गुरू भी है योग सिखाते हैं कि एक की याद में रहो वह आत्माओं हे बच्चे देह के सब सम्मंद छोड़ो अब वापस जाना है यह पुरानी दुनिया बदल रही है अभी यहां रहना नहीं है पुरानी दुनिया के विनाश के लिए ही यह बारू दादी बनाए हुए है नैचुरल कैलमटीज भी मदद करती है विनाश तो होना है जरूर तुम पुरुशोत्तम संगम युक पर हो यह आत्मा जानती है हम अभी लोट रहे हैं इसलिए बाप कहते हैं इस पुरानी दुनिया पुरानी देह को भी छोड़ना है देह सहे जो भी इस दुनिया में देखने में आता है यह सब विनाश हो जाना है शरीर भी खत्म ह हो जाना है अब हम आत्माओं को घर लोटना है लोटने भिगर नई दुनिया में आ नहीं सकेंगे अब तुम पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो पुरुषोत्तम हैं यह देवता हैं सबसे उंच ते उंच है निराकार बाप फिर मनुष्य स्रष्टी में आउ तो इसमें हैं उंच देवता वह भी मनुष्य हैं परंतु देवी गुणों वाले फिर वही आसुरी गुणों वाले बनते हैं अब फिर आसुरी गुणों से देवी गुणों में जाना पड़ें सत्यूग में जाना पड़ें किसको तुम बच्चों को तुम बच्चे रहे हो औरों को भी पढ़ाते हो सिर्फ बाप का ही मैसेज देना है बेहद का बाप बेहद का वर्षा देने आये हैं अब हद का वर्षा पूरा होता है बाप ने समझाया है पांच विकारों रूपी रावण की जेल में सब मनश्य हैं सब दुखी ही उठाते हैं सुखी रोटी मिलती है बाप आकर सब को रावन की जेल से छोड़ाए सदा सुखी बनाते हैं बाप के सिवाए मनुष्य को देवता कोई बनाना सके तुम यहां बैटे हो मनुष्य से देवता बनने के लिए अभी है कल योग बहुत धर्म हो गए हैं तुम बच्चों को रचता और रचना का परिचे खुद बाप बैठ देते हैं तुम सिर्फ ईश्वर परमात्म कहते थे तुमको यह पता नहीं था कि वह बाप भी है टीचर भी है गुरू भी है उनको कहा जाता है सत्गुरू अकालमूर्थ भी कहा जाता है तुमको आत्मा और जीव कहा जाता है वह अकालमूर्थ इस शरीर रूपी तक्त पर वैठे हैं वह जन्म नहीं लेते हैं तो वह अकाल मूर्थ बाप बच्चों को समझाते हैं मेरा अपना रथ नहीं है मैं तुम बच्चों को पावन कैसे बनाऊ मुझे तो रथ चाहिए न अकाल मूर्थ को भी तक्त तो चाहिए अकाल तक्त मनश्य का होता है और कोई का नहीं होता तुम हर एक को तक्त चाहिए अकाल मूर्थ यहां आत्मा यहां विराजमान है वह सभी का बाप है उनको कहा जाता है महाकाल वह पुनर जनम में नहीं आते हैं तुम आत्मा ये पुनर जनम में आती हो मैं आता हूँ कलप के संगम योगे भक्ती को रात ज्यान को दिन कहा जाता है यह पक्का याद करू मुखे हैं ही दो बाते अल्फ और बे बाप और बादशाही बाप आकर बादशाही देते हैं और बादशाही के लिए पढ़ाते हैं इसलिए इसको पाटशाला भी कहा जाता है भगवान उवाज भगवान तो है निराकार उनका भी पाट होना चाहिए वह है उच्छ भगवान उनको सभी याद करते हैं बाप कहते हैं ऐसा कोई मनश्य नहीं होगा जो भक्ती मार्ग में याद न करता हूँ सुख देते हैं कोई को पता नहीं अब बाप आए हैं कहते हैं बच्चों और संगतोड मुझे एक बाप को याद करो यह भी बाप ने बताया है तुम देवी देवता नई दुनिया में रहते हो वहाँ तो अपार सुख है उन सुखों का अंत नहीं पाया जाता है नए मकान में सदेव सुख होता है पुराने में दुख होता है तब तो बाप बच्चों के लिए नया मकान बनवाते हैं बच्चों का बुद्धियोग नए मकान में चला जाता है यह तो हुई हद की बात अभी तो बेहद का बाप नई दुनिया बना रहे हैं पुरानी दुनिया में जो कुछ देखते हो वह कबरस्तान होना है अभी परिस्तान स्थापन हो रहा है तुम संगम युक पर हो कल्युक की तरफ भी देख सकते हो सत्युक की तरफ भी देख सकते हो तुम संगम युक पर साक्षी हो देखते हो प्रदर्शनी में अत्वा म्यूजियम में आते हैं तो वहां भी तुम संगम पर खड़ा कर दो इस तरह फे कल यूग उस तरह फे सत्यूग हम बीच में हैं बाप नई दुनिया स्थापन करते हैं जहां पर बहुत थोड़े मनुश्य होते हैं और कोई भी धर्मवाला नहीं आता है सिर्फ तुम ही पहले पहले आते हो अभी तुम स्वर्ग में जाने का पुरुशार्थ कर रहे हो पावन बनने के लिए ही मुझे पकारा है कि हे बाबा हमको पावन बना कर पावन दुनिया में ले चलो ऐसे नहीं कहते कि शांती धाम में ले चलो परमधाम को कहा जाता है स्वीट हो अभी हमको घर जाना है जिसको मुक्ती धाम कहा जाता है जिसके लिए ही सन्यासियादी सिक्षा देते है वह सुखधाम का ज्यान देश नहीं सकते वह है निवरत्ती मार्गवाले तुम बच्चों को समझाया गया है कौन-कौन धर्म कब-कब आते हैं मनुष्य स्रष्टी रूपी जाड में पहले-पहले फाउंडेशन तुम्हारा है बीज को कहा जाता है व्रक्षपती बाप कहते हैं मैं व्रक्षपती उपर में निवास करता हूं जब ज़ाड एकदम जड़-जड़ी भूत हो जाता है तम मैं आता हूं देवता धर्म स्थापन करने बनेन ट्री का बड़ा बंडरफुल ज़ाड है बिगर फाउंडेशन बाकी सारा ज़ाड खड़ा है इस बेहद के ज़ाड में भी आदि सनातन देवी देवता धर्म है नहीं बाकी सब धर्म खड़े हैं तुम मूल वतन निवासी थे यहां पार्ट बजाने आये हो तुम बच्चे ओल राउंड पार्ट बजाने वाले हो इसलिए चौरासी जन्म है मैक्सिमम फिर मिनिमाम एक जन्म मन शिफर कह देते हैं चौरासी लाख जन्म है वह भी किसके होंगे यह भी समझ नहीं सकते बाप आकर तुम बच्चों को समझहाते हैं चली जाती है, यह भी तुम जानते हो, बाकि सब आत्मा इस शांती धाम में होती है, तो शांती धाम अलग हुआ न, बाकि दुनिया तो यही है, पार्ट यहां बजाते हैं, नई दुनिया में सुख का पार्ट, पुरानी दुनिया में दुख का पार्ट बजाना पड़ता है, सुख और दुख का गया खेल है वह है रामराज्य दुनिया में कोई भी मनुश्य है नहीं जानते कि स्रष्टी का चक्र कैसे फिरता है न रचाईता को न रचना के आदी मद्ध अंत को जानते है ज्यान का सागर एक बाप को ही कहा जाता है रचाईता और रचना के आदी मद्य अंत का ज्ञान कोई शास्तर में है नहीं मैं तुमको सुनाता हूँ फिर यह प्राय लोप हो जाता है सत्योग में यह रहता नहीं भारत का ही प्राचीन सहज राजयोग गाया हुआ है गीता में भी राजयोग नाम आता है बाप तुम्हें राजयोग सिखला कर राजाई का वर्षा देते हैं बाकि रचना से वर्षा मिलना सके वर्षा मिलता ही है रचता बाप से हर एक मनुष्य क्रियेटर है बच्चों को रचते हैं वह है हद के ब्रह्मा यह है बेहद के ब्रह्मा वह है निराकार आत्माओं के पिता वह लौकिक पिता यह फिर है प्रजा पिता प्रजा पिता कब होना चाहिए कि सत्यूग में नहीं पुरुशोतम संगम युग पर होना चाहिए मनुश्यों को यह भी पता नहीं है कि सत्यूग कब होता है उन्हों उन्होंने तो सत्यूग कल युग आदी को लाखों वर्ष दे दियें बाप समझाते हैं बारा सो पचास वर्ष का एक युग होता है चौरासी जन्मों का भी हिसाब चाहिए ना सीड़ी का भी हिसाब चाहिए हम कैसे उतरते हैं पहले पहले फाउंडेशन में ही देवी देवता हैं उनके बाद फिर आते ने हमें ध्यान में दिखाया फिर हम यहां बनाते हैं फिर उनको बाप ही इस रत में आकर करेक्ट करते हैं कि ऐसे ऐसे बनाओ खुद ही करेक्ट करते हैं श्री कृष्ण को श्याम सुन्दर कहते हैं परन्तु मनश्य तो समझ नहीं सकते कि क्यों कहा जाता है यह बैकुंट क मालिक था तो गोरा था फिर गावडे का छोरा सावरा बना इसलिए उनको ही शाम सुन्दर कहते हैं यही पहले आते हैं तत्वम इन लक्ष्मी नरायन की राजाई चलती है आदिसनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कौन करते हैं यह भी किसको पता नहीं है भारत को भी भ मैं आता हूँ फिर सिस्थापना करने पहले पहले है ही आदिसनातन देवी देवता धर्म यह जाडवरद्धी को पाता रहता है नए नए पत्ते मटपंत पिछाड़ी में आते हैं तो उनकी भी शोभा हो जाती है फिर अंत में जब सारा जाड़ जड़ड़ी भूत आपको भी देवताओं को भी गाली देते रहते हैं तमो प्रदान बे समझ बन जाते हैं तब मैं आता हूँ पतित दुनिया में ही आना पड़े तो मनश्यों को जियदान देते हो अर्थात मनश्य से देवता बनाते हो सम दुखों से दूर कर देते हो सो भी आधा कल्प के ल लेकिन मेजॉरिटी माताओं की है, इसलिए बाप माताओं की महिमा करते हैं, बाप आकर तुमको इतनी महिमा लायक बनाते हैं। अच्छा मीठे मीठे सिकलिदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग। रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते, हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला अपार सुखों की दुनिया में चलने के लिए संगम पर खड़ा होना है साक्षी हो सब कुछ देखते हुए बुद्धी योग नई दुनिया में लगाना है बुद्धी में रहे अभी हम वापस घर लौट रहे है दूसरा सभी को जियादान देना है मनुष्य से देवता बनाने की सेवा करनी है बेहद के बाप से पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है दैवी गुण धारन करने और कराने है वरदान सदा स्रेष्ट समय प्रमान स्रेष्ट कर्म करते वह वह के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मभव सदा स्रेष्ट समय प्रमान स्रेष्ट कर्म करते वह वह के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मभव इस स्रेष्ट समय पर सदा स्रेष्ट कर्म करते वह वह के गीत मन से गाते रहो वाह मेरा स्रिष्ट कर्म या वाह स्रिष्ट कर्म सिखलाने वाले बाबा तो सदा वाह वाह के गीत गाओ कभी गलती से भी दुख करना जारा देखते भी हाय शब्द नहीं निकलना चाहिए वाह ड्रामा वाह और वाह बाबा वाह जो स्वापने में भी नहीं था वह भाग्य घर बैठे में लिया इसी भाग्य के नश्य में रहो स्लोगन मन बुद्धी को शक्तिशाली बना दो तो कोई भी हलचल में अचल अडोल रहेंगे मन बुद्धी को शक्तिशाली बना दो तो कोई भी हल चल में अचल अडोल रहेंगे अच्छा ओम शान्ती उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिश्टियों ही दे ते रहो बाबा हूँ पल भर बंद मेरे